हाई एवरीवन और आज हम बात करेंगे अर्थमाटिक ऑपरेटर्स की हम अल्रेडी यूज कर चुके हैं मेरे प्रीवियस एडियो में जैसे सम अफ नाच्रोल लंबर्स के प्रोग्राम में और आज हम इसको कुछ और भी डिटेल में समझेंगे कि कौन-कौन से अथमाटिक ऑपरेटर्स होते हैं और उनको कैसे कैसे यूज करते हैं और आपने ये स्कूल में जरूर पढ़ रहे होंगे जैसे प्लस फोर एडिशन, माइनस फोर सब्ट्राक्शन और मल्टिप्लिकेशन और हम कुछ नए आपरेटर्स पढ़ेंगे जो आपने नहीं पढ़ेंगे और चलिए आप हम इसको एक्जामपल से समझते हैं तो पहला एक्जामपल हम एडिशन से करेंगे, दूसरा हम सब्ट्राक्शन से करेंगे और तीसरा हम मल्टिप्लिकेशन से करेंगे चलिए अब हम एक प्रोग्राम लिखते हैं, तो हम पहला variable लेते हैं A, चलिए अब हम इसमें 7 assign करते हैं, अब हम अपना दूसरा variable लेते हैं B, और इसमें हम 3 assign करते हैं. अब लिखते हैं print, प्रैकेट के अंदर single code A is equal to comma A, फिर दूसरी लाइन में print, B is equal to comma B, fair print, addition, comma A plus B, fair print, subtraction, A minus B, fair print, bracket multiplication is equal to comma A multiplied by B, चलिए अब इसको run करते हैं, तो अब हमारी output screen में आ रहा है, A is equal to 7, B is equal to 3, addition is equal to 10, subtraction is equal to 4 and multiplication is equal to 21. Division दो type का होता है, एक आपको exact floating point value देता है और एक आपको floor value देता है, तो अब हम अपने पुराने variables यूज करते हैं, A में 7 assigned है और B में 3 assigned है, तो अब हम इंदो variables के बीच में division operator यूज करते हैं, तो print bracket single quote division bracket float is equal to comma A divide B, चली इसको run करते हैं, तो अब हमारी output screen पे आ रहा है, division bracket float is equal to 2.333 और फिर division bracket floor is equal to 2 आ रहा है, अब हम बात करते हैं कुछ special operator की, जो हमने जर्नली स्कूल में नहीं पढ़ दे होंगे, पर ये programming language में बहुत यूज होते हैं, तो हमारा पहला special operator है percent operator, इसको हम modulus operator भी बुलाते हैं, अगर हम एक number को modulus operator से divide करते हैं, तो वो हमें remainder देता है, for example अगर हम x को y से module करेंगे, तो वो हमें remainder देगा, अगर x assigned 20 और y assigned 3, तो हमें remainder मिलेगा 2, चली अब हम program लिखते हैं, x assigned 20, y assigned 30, fair print, bracket single quote x is equal to comma x, फिर print, bracket single quote y is equal to comma y, fair print, bracket single quote remainder is equal to comma x module y, चली इसको run करते हैं, तो अब हमारी scoring इन पर output पूटा रहा है, remainder is equal to 2, percent operator के ऊपर based और भी problem को हम solve करेंगे, मेरे आने वाले वीडियो में, हम अपना दूसरा special operator लेते हैं, star star operator, यह power operator होता है, power क्या होती है, अगर मैं लिखू, x raise to the power y, तो मैं x को y times लिखूँगी, for example, 2 raise to the power 3, तो इसका मदला होगा, 2 multiplied by 2 multiplied 2, अब हम प्रोग्राम से समाजते हैं, तो अब मैं values change कर देती हूँ, x में 2 कर देती हूँ, और y में 3 कर देती हूँ, तो अब हम मैं लेक्टिव प्रिंट, bracket single quote, power is equal to comma, x star star y, चलिए इसको run करते हैं, तो अब हमारी output screen पे आ रहा है, power is equal to 8, तो इस वीडियो में हमने automatic operator समझा, मेरे आने वाले वीडियो में हम relational operator समझेंगे,